बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बना रहे हैं Aloo Ka Salan, जो बहुत लाजवाब और बहुत उम्दा रेसिपी है और आसान भी। इस रेसिपी से आप लाजवाब सालन बना सकते हैं आलू का। तो इसको बनाना शुरू करते हैं। एक पैन में ऑयल गरम करेंगे और दो अदद पिसी हुई प्याज डाल देंगे और इसे हम लाइट ब्राउन करेंगे। लाइट ब्राउन करने के बाद हमें इसमें लहसुन अदरक ऐड करना है, वन टेबल स्पून फ्रेश पिसा हुआ लहसुन अदरक है। तीस सेकंड के लिए हम इसे भुनेंगे दरमियानी आंच में। कुछ स्पाइसी ऐड करने हैं। सुरख मिर्च पाउडर वन टीस्पून, हल्दी हाफ़ टी स्पून, ये पिसा हुआ धनिया वन टीस्पून, फिर थोड़ा सा मैंने और ऐड कर दिया था। गरम मसाला पाउडर वन टेबल स्पून, नमक वन टीस्पून, सुरख मिर्च पाउडर और नमक अपने टेस्ट के मुताबिक ऐड कर सकते हैं। और कसूरी मेथी मैं ऐड करूँगी वन टेबल स्पून, आपके पास है तो डाल दीजिए, बहुत अच्छा फ्लेवर बनता है। तो लो फ्लेम में इन मसालों की भुनाई करनी है तीन मिनट के लिए। तो देखिए मैंने पानी नहीं डाला, बहुत हल्की आंच में भुनाई कर रही हूँ। आपको ये लगता है आपका मसाला जल रहा है तो आप थोड़ा सा पानी डाल के इनकी भुनाई करेंगे। तो तीन मिनट बाद मैं आलू ऐड कर रही हूँ, धुले हुए और ये आलू है कटे हुए। तो बस मैंने दो तीन आलू लिए थे, आप चाहें तो थोड़े ज़्यादा भी आलू ले सकते हैं अपने पसंद के मुताबिक। और मिक्स करेंगे मसाले में आलू को। ये भी हल्की आंच में मैंने मिक्स की है। फिर मैं दही डाल दूँगी हाफ़ प्याली, फिट ये फिटा हुआ दही है और थोड़ा पतला था मेरे पास, तो हाफ़ प्याली दही ऐड की है। और दही बस मिक्स करना है हमें। मिक्स करने के बाद इसमें मैं थोड़ा सा पानी ऐड कर दूँगी, बस आलू गल जाए। तो बस थोड़ा बहुत पानी ऐड किया था कि बहुत जल्दी गल जाएंगे, बस मोटी कतियाँ कटी हुई आलू की। तो मैंने दस पंद्रह मिनट के लिए कवर लगाया था लो फ्लेम करके, और पंद्रह मिनट बाद मैंने कवर हटा दिया और देखिए आलू कितना अच्छा गल के तैयार हुआ है। अब हम हाई फ्लेम कर देंगे, भुनाई करेंगे। हरी मिर्ची पसंद है तो आप डाल सकते हैं इसमें। तो मैंने हरी मिर्ची ऐड की है और भुनाई कर लेंगे। तो देखिए इसमें से रोगन अलग हो चुका है, सेपरेट हो चुका है। अब हम इसमें शोरबा करेंगे अपने पसंद के मुताबिक। तो मैंने इसमें शोरबा कर लिया है और आप ये शोरबा करने के बाद नमक चेक कर सकते हैं। आप चाहे तो इसमें गरम मसाला पाउडर थोड़ा सा डाल सकते हैं और अच्छा फ्लेवर बन जाएगा। हरा धनिया है तो आप फ्रेश डाल सकते हैं। तो देखिए इतना अच्छी, बहुत अच्छी ग्रेवी बन के तैयार है। मैं पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम में फिर से रखूँगी। और इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करिएगा, ये लाजवाब सी रेसिपी है। जब आप ट्राई करेंगे तो आपको बहुत पसंद आएगी। पसंद आई तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, अपनी दुआ मुझे याद रखिएगा। इंशाल्लाह फिर अच्छी वीडियो के साथ हाजिर होंगे। आपसे ज़्यादा चाहते हैं। अल्लाह हाफिज़।